Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel nursing notes. और आज की इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के लिए important MCQs for GNM nursing and BSc nursing. यह इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपके वाइवा के लिए या फिर प्रैक्टिकल एग्जाम जो होता है उसके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जो आपके फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग सब्जेक्ट है, ठीक है, उससे रिलेटेड हम एमसीक्यूज देखने वाले हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बर्न इंजुरी के पेशेंट के लिए 24 घंटे में कौन सी थेरेपी काम में लेते हैं? Option A antibiotics therapy, option B fluid therapy, option C dressing and option D none of this. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। यानी कि ऐसा पेशेंट जिसको बर्न इंजुरी हुई है उसको 24 घंटे के अंदर कौन-कौन सी थेरेपी देते हैं। तो हमारा राइट आंसर है इसके अंदर ऑप्शन बी फ्लूइड थेरेपी। यानी कि बर्न इंजुरी वाले पेशेंट के लिए फर्स्ट 24 आवर्स के अंदर क्या देंगे, फ्लूइड थेरेपी हम उसको देते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड वन, निम्न में से सर्वाइकल कैंसर के लिए कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा है? सर्वाइकल कैंसर के लिए कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा है? Option A biopsy, option B pap smear, option C USG and option D x-ray. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो फर्स्ट वन देखेंगे एक्सरे, क्या एक्सरे हमारा कंफर्मेटरी आंसर है इसका? तो गलत। नेक्स्ट वन है यूएसजी, क्या यूएसजी से सर्वाइकल कैंसर कंफर्मेटरी हो सकता है? तो हमारा यूएसजी भी इसके अंदर रॉन्ग आंसर है। नेक्स्ट वन है पैप स्मीयर, पैप स्मीयर आपका सर्वाइकल कैंसर के लिए एक स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। एंड लास्ट वन है ऑप्शन ए बायोप्सी। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, सर्वाइकल कैंसर के लिए कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा है? बायोप्सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड वन, निम्न में से कौन सा हेपेटाइटिस रोग फिको ओरल रूट से फैलता है? Option A hepatitis A and B, option B hepatitis B and D, option C hepatitis A and E and option D hepatitis D and E. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर होगा option C hepatitis A and hepatitis E. Hepatitis A and hepatitis E आपके फिको ओरल रूट से फैलते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी।
नेक्स्ट वन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ वन, निम्न में से गैस्ट्रिक अल्सर का मुख्य कारण क्या है? यानी कि गैस्ट्रिक अल्सर का मुख्य कारण यानी कि कॉजेस क्या है इसका? Option A alcoholism, option B smoking, option C Helicobacter pylori infection and option D tea and coffee. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर होगा option C Helicobacter pylori infection. Peptic ulcer जो होते हैं उसका मेन कॉजेस क्या होता है? Helicobacter pylori infection. Next one है question number fifth one, spinal anaesthesia निम्न में से कहां देते हैं? यानी कि कौन सी वर्टिब्रा के अंदर स्पाइनल एनेस्थेसिया देते हैं? Option A lumbar one and lumbar two, option B lumbar three and lumbar four, option C lumbar five and lumbar six and option D thoracic twelve and lumbar one. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर होगा option B lumbar third and lumbar four के बीच के अंदर हम स्पाइनल एनेस्थेसिया इसके अंदर लगाते हैं। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स वन, भारत में पुरुषों में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला कैंसर कौन सा है? Option A lungs cancer, option B colon cancer, option C liver cancer and option D oral cavity cancer. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है option D oral cavity cancer. बहुत सी मूवीज एंड जो भी सिनेमा घरों में आप गए होंगे, फर्स्ट वन आपको एड दिखाई देता है जिसके अंदर एक मुकेश नाम का जो लड़का होता है उसको कैंसर होता है। उसको कौन सा कैंसर होता है? Oral cavity cancer. तो इसी तरह से भारत के अंदर सबसे ज्यादा कैंसर कौन सा होता है? Oral cavity cancer. तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट अब बात करते हैं फीमेल के अंदर। फीमेल के अंदर वर्ल्ड के अंदर है ब्रेस्ट कैंसर और इंडिया के अंदर है सर्वाइकल कैंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन वन, एक यूनिट ब्लड ट्रांसफ्यूजन पर एक एडल्ट में कितना हीमोग्लोबिन लेवल इंक्रीज होता है? Option A five gram percent, option B two point five gram percent, option C one gram percent and option D zero point five gram percent. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी एक ग्राम परसेंट, यानी कि एक यूनिट यदि हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं तो कितना हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी के अंदर इंक्रीज होगा, तो वन ग्राम परसेंट। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है question number eight one, rice water stool निम्न में से कौन सी बीमारी का लक्षण है? Option A typhoid, option B cholera, option C jaundice and option D pulmonary tuberculosis. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें।
तो टाइफाइड के अंदर होता है pea soup stool. Next one है कोलेरा। कोलेरा के अंदर होता है राइस वाटर स्टूल। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि कोलेरा के अंदर राइस वाटर स्टूल का लक्षण हमको देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ वन, निम्न में से कौन सी बीमारी में हाइड्रोफोबिया होता है? Option A snake bite, option B mosquito bite, option C dog bite and option D all above. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? Option C dog bite. Dog bite से क्या होता है? रेबीज होता है, ठीक है। और रेबीज के अंदर कौन सा लक्षण होता है? हाइड्रोफोबिया या, या फिर रेबीज को हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट वन है क्वेश्चन नंबर दसवां हमारा, निम्न में से कौन से वायरस के कारण पोस्ट ट्रांसफ्यूजन हेपेटाइटिस होता है? Option A hepatitis C, option B hepatitis D, option C hepatitis A and option D hepatitis E. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर होगा option A hepatitis C. Hepatitis C virus post blood transfusion से होता है। सबसे डेंजरस जो हेपेटाइटिस कौन सा होता है? तो हेपेटाइटिस सी। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा, निम्न में से कौन सा ऑर्गन एब्डोमिनल कैविटी में नहीं पाया जाता है? Option A small intestine, option B ovary, option C liver and option D pancreas. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी ओवेरी। ओवेरी एक पेल्विक ऑर्गन होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक्स के खोजकर्ता कौन है? Option A Edward Jenner, option B Robert Koch, option C Alexander Fleming and option D none of this. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है option C Alexander Fleming. Alexander Fleming ने फर्स्ट एंटीबायोटिक्स डिस्कवर्ड करी थी। जो हमारी फर्स्ट एंटीबायोटिक्स कौन सी थी? पेनिसिलिन। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरहवां, टाइफॉइड फीवर के कॉजेटिव एजेंट का नाम क्या है? तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है option A Plasmodium falciparum, option B है साल्मोनेला टाइफ, ऑप्शन सी है फंगाई एंड ऑप्शन डी है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदहवां, आईसीयू में नर्स और पेशेंट का रेशियो क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए एक अनुपात एक, ऑप्शन बी दो अनुपात एक, ऑप्शन सी तीन अनुपात एक एंड ऑप्शन डी एक अनुपात तीन। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें।
तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एक अनुपात एक, यानी कि आईसीयू के अंदर एक पेशेंट होना चाहिए और एक नर्स होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा, ऑटोक्लेव में स्टेरिलाइजेशन किस टेम्परेचर पर इफेक्टिव रहता है? Option A 100 degree Celsius, option B 121 degree Fahrenheit, option C 121 degree Celsius and option D 100 degree Fahrenheit. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी 121 फ़ारेनहाइट, यानी कि ऑटोक्लेव का टेम्परेचर कितना होना चाहिए, तो 121 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलहवां, एनिमा देते समय एनिमा केन और स्टैंड को एनस से कितना हाइट पर रखना चाहिए? Option A 45 centimetre, option B 50 centimetre, option C 25 centimetre and option D 20 centimetre. हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। यानी कि एनिमा प्रोसीजर के दौरान एनिमा केन और जो हमारा स्टैंड होता है वो एनस से कितनी हाइट पर होना चाहिए? तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए 45 सेंटीमीटर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्तरवा, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन इंसर्शन का एंगल क्या होता है? Option A 45 degree, option B 25 degree, option C 100 degree and option D 90 degree. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर? तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी 90 डिग्री पर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन को इंसर्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारहवां, एक्टोमी का अर्थ है, एक्टोमी का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए बॉडी के अंदर आर्टिफिशियल ओपनिंग करना, ऑप्शन बी बॉडी के किसी ऑर्गन को रिमूव करना, ऑप्शन सी बॉडी के किसी भी ऑर्गन को रिपेयर करना या ऑप्शन डी बॉडी के किसी भी ऑर्गन में इंसिजन करना। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा इसके अंदर, जल्दी से कमेंट करें। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी बॉडी के किसी भी ऑर्गन को रिमूव करना। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको यदि वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.